आलो नमस्कार मिद्रों रुशी चिंदन चैनल मां आपका हार्दिक स्वागत है आज का चेप्टर है आध्यात्मिक उन्नति का मार्ग यदि आप जल्ली आध्यात्मिक उन्नति चाहते है तो इसे के लिए सजाकता ऊश्यारी लखना बहुत जरूरी है आध्यात्मिक मार्ग में थोड़ी सी छपरता थोड़ी सी मन की कंभिट्टा एकागरता शिद्योके थोड़े से दर्शन थोड़े से अंतर हियामिक नान की चलना अभी बाकी है, सदा शेवा करने को त्यार रहो, सुद्ध प्रेम, दया और नम्रता सहित शेवा करो, सेवा करते समय, कभी मन में भी समझने या उढ़ने का भाव मत आने दो, सेवा करते हुए, मूख पर खेद और गनानी के बाव मत आने दो, ऐसा करने से जिसकी सेवा करते हो, वो आपकी सेवा स्विकार नहीं करेगा, आप एक औसर रखो दोगे, सेवा के लिए औसर ढुड़ते रहो, एक भी औसर को मत जाने दो, बलकि औसर खुद बना लो, अपने जीवन को सेवा में बना दो, सेवा के लिए अपने रदय में चाओ तथा उच्छा बढ़ लो, दूसरे के लिए प्रसाद बन कर रहो, यदि ऐशा करना चाहते हो, तो आपको अपने मन को निर्बर बनाना अपने आच्रन को दीविय तथा आदस बनाना होगा, अनुवूती, प्रेम, उदारता, संचिलता और नम्रता बढ़ानी होगी, यदि दूसरों के विचार, अपने विचारों से बेन हो, तो उस लडाय जगडा न करो, अने कप्रकार के मन होते है, विचार ने की सेली, अने करती है, विचार ने के भीन भीन द्रश्टिकों हुआ करते है, अत एव हर एक द्रश्टिकों निर्दोस है, लोगों के मत के अनुकुल बनो, उनके मत को भी ध्यान तथा साहनवुती पुर्वकत देखो, और उसका आदर करो, अपने अहंकार चक्र के सुद्र केंद्र से ब अपना मत सुर्वग रहे और उदार बना सब के मत के लिए स्थान रखो, तवी आपका जिवन विचिस्त्रुत्र हो रदय उदार होगा, आपको दिरे दिरे मदुल और नमळ ओकर बात्चित करनी चाहिए, मितिबासी बनो, ओम अच्निय विच्चार और शविदनाओ को नि नहीं रहने दो, अपने आपको बिल्कुल भुला दो, अपने विक्तितों का वे अंस्याबाव न रहते पाऊं, वे सेवाकार्य के लिए पून आत्मस्समर्पर की आवसेक्ता है, यदि आप में उप्रोक्त सद्गोर्ण भुजुद है, तो आप संसार के लिए पथ प्रद कि सुगंद देशवर में व्याप्त हो जाएगी, आपने भुद्धी तत्व की उत्ततम अवस्ता को प्राप्त कर लिया, नम्र दयालो उपकार और शाहयक मनों, यहीं नहीं कि कभी कभी यथा उकास इन गुणों का उप्योक किया जाए, बलकि सर्वकार में आपके सारे जी एक भी सब्द ऐसा मत करो, जिसके दूसरों को ठेश पोचे, बोलने से पहले बली प्रकार विचार करो और देखलो कि जो कुछ आप कहने लगे हो, वह दूसरों के चिद को दूखी तो नहीं करेगा, यह वह बुद्धी संगत मदूर सत्य तता प्यरियत तो है, पहले से ही ज्यान पुड़ों के समझ लो कि आपके विचार सब्दों और कारियों का क्या प्रबा होगा, प्रारंब में आप कहीं बार भले ही और सपर हो, शकते हो, परन्तु आदि आप अभ्यास करते रहे, तो अंत्र में आप और शक सपर हो जाओगे, आपको कोई काम निरुच्छा से लापनवाही से बेमन से नहीं करना चाहिए, यदि मन की एशी भूती रखोगे तो जल्दी उन्नती नहीं कर सकते, चंपनत, चित्त, मन, बुद्धी और आत्मा उस काम में लगा होना चाहिए, तभी आप उसे योग्या इश्वरपन कर सकते हो, कुछ वनुष्य हाथों स काम करते हैं, और उनका मन कलकत्य के बजार में होता है, बुद्धी दफ्तर में होती है, और आत्मा त्रियों या पुत्र में सलगना रहती है, वह बुड़ी आदत है, आपको कोई भी काम हो, उसे योग्या असंतों सप्रद्द धंग से करना चाहिए, आपका आदत यह होना चाहिए कि एक समय में एक ही काम अच्छे डंग से किया जाए, यदि आपके गुरु मित्र आप से तोलिया धोने को कहें, तो आपको उनना उनने बताये हुए ही उनके और कप्ड़ों को भी दो डालना चाहिए, लगातार और सफलता होने से आपको शाहस नहीं छोड़ना च चाहिए, और सफलता के द्वारा आपको अनुबव मिलता है, आपको हुआ कारण मालुम होगे, जिस और सफल हुए है और बोविश्य में उनने से बचने के लिए सत्यच रहोगे, आपको बड़ी-बड़ी होश्यारी से उनकारणों में रक्षा करनी होगी, उननी असपलता की कमजोरी में से आपको शक्ती मिलेगी, और सफल होते हुए भी आपको अपने सिद्दान्त, लक्षय, निष्चे और शाधनकार ड़ड़न मत्ती होकर पालन और अनुशरन करना होगा, आप कहिए कुछ भी हो मैं उश्यारी सफलता प्राप्त करूंगा, मैं इसी जीवन मे नहीं नहीं इसी क्षान आत्मक साकसात करूंगा, कोई शफलता मेरे मार्ग में रुकावर्ट नहीं डाल सकती, प्रहतना और कोशिस आपकी और से ही उनी चाहिए, बुखे मनुश्य को आप ही खाना पड़ेगा, प्यास को पीना, पानी पीना ही पड़ेगा, आध्यात में आपको हर एक कदम अपने अपने आप ही रखना होगा, इस बात को बली प्रकास मनन रखे, शाहसी बनो, यद पी रोज बेरोजगा, को हो कुछ खाने को ही नहीं हो, तन पर वस्त्र भी न होए, तब भी सदा प्रसन रहो, आपका यथात सभाव सच्चिनान दंदर है, वह ब आया काही कारिय है, मुश्कराओ, शिटी बजाओ, हसो, खुदो और आनन्द में बगना होकर नाच्चो, कर्मयोग्यों का सुशिल मनोहर मिलचार पकड़तिक का होना होगा, उसका पुण रुप से अनुकुल चमाक्षिलता सान भूति करने वाला विश्व प्रेमदया के ग रहना होगा, उनको दूसरों को चाल तथा आदतों के अनुकुल ही अपने को बनाना होगा, आपको अपने रदय को ऐसा बनाना होगा कि अभी सभी को अपने गले लगा सके, उन्हें अपने मन को शान्त तथा समतल्य रखना होगा, दूसरों को सुखी देखकर उसको प्रसं अपनी सब इंद्रियों को अपने वस में रखना होगा, अपना जीवन बहुत साध्गी से व्यतित करना होगा, उने अनादर अपकिर्ति, निंदा, कलंक, लज्जित होना, पठोड वच्छन सुनना, चित उस्टत था रोगों के कष्ट को सहनना होगा, उने चाहनसिल होना अपने गुरू के वच्छन में पूरा विश्वास रखना होगा, जो मनुष्य संसार की सेवा करता है, वो अपनी ही सेवा करता है, जो मनुष्य दूसरों की मदद करता है, वास्तों में वो अपनी ही मदद करता है, यह सदा द्यान में रखने योग्य बात है, जब आप बशकर कि इस्वन ने आपको शेवा द्वारा अपनेको उनत तथा सुधाने का दुल्लब और शवर दिया है उस मनुस्य के आपको त्रग्न हो जिसने आपको सेवा करने का अउसर दिया हो कर्मयोग की मन का अंतरज्योत का तता आत्मगनान की प्राप्तिका उप्युप्त पात्रब बनाता है वह रदय को विशाल बनाकर सब्रकार के बादा विगनों को जो एकता प्राप्त करने में बादा हुआ करते है अट्टा देता है गर्मयोग की चित्र रुद के लिए एक सफल जाधन है निसकाम सिवा करने से आप अपने रदय को पवित्र बना लेते है अंकार द्रोना इशाल शेष्टता का बाव और उसी प्रकाश के और आशुरी संपत के गुन नश्ट हो जाते नमड़ता सुद्ध प्रेम शान भूतिक शमा दया की उड़ूती होती पेदबाव मिट जाहे तेहे स्वार्त पड़ता निर्बूल हो जाते आपका जीवन विश्प्रुत तता उड़ार हो जाने का आप एकता का अनुबो करने लगेगे अनत में आपको आत्मगनान प्राप्त हो जाएगा आप सब में एक और एक में ही सब का अनुबो करने लगेगे आप अत्यंदिक आनन का अनुबो करने लगेगे संसार कुछ भी नहीं है केवल इश्वर ही की अनुबोत ही है लोग सेवा ही इश्वर की सेवा है सेवा को पुरी पुजा कहते है अधिकांश साध्द का कुछ सेवा के बाद ही सिद्र ही इस्वर प्राप्तिक के लिए अधिर हो जाते हैं यह निश्काम सेवा या कर्मयोग का लक्षन नहीं कर्मयोग वे हैं जो नमढळता तता आत्म बाउसे मनुश्यों की स्यवा करते हैं वही वास्तों में अकिल विश्व के नायक बन जाते हैं, सब लोग उनकी बढ़ाय तर्था आदर करते हैं, जितना ही आत्मबाव से स्यवा करने जाये, आप उनकी विशेश सकती वोरुस्तता योग्यता प्राप्त करेंगे, आप उसका अध्यास करके ही स्वयम अनुबव प् अध्यास का गवनोश्या का एक अंग ही बन जाता है, तब रेचक मात्रही किसी प्राकार की कामना नहीं रहना जाया करती है, उनको दुस्तों की स्यवा तथा प्रलाय करने से ही उनकीत आनन्द का अनुबव हुआ करता है, रड़ निश्काम स्यवा करने से एक विशित्र प प्रत्र कर्म करनें से अंतरिक आध्यात्मिक सत्य और वल होता है आप दूसरों की सिवा करते समय भीज यानी राशा विर्कित तता उदासिन के बावों को कभी मन में भी न लाया करें सेवा में ही आनतित होकर सेवा क्या करें दूसरों के सेवा करने के लिए सदा प्रत्रुत रहा करें सेवा करने के अवसर को डुंडा करें एक भी अवसर न चुके सेवा करने का अवसर सयम बना दिया करें कर्मयोक से अभ्यास में किया गया परिश्रम कभी निश्क फल नहीं होता यह असाज्य भी नहीं है उसमें अप्राद तो होता ही नहीं उल्टे उसका थोड़ा भी अभ्यास करते रहने से जन्मा मरा रोप दुख तता उसकी चोह योगीनी बुरायों के ही निवरुती होती है यहां अन्निशित कुछ भी नहीं है कर्मयोक का यो आध्यात्रिक अन्त में आत्मानंद को पर्मांगति के तक पोशा देता है शमाप अखंडे जियोती डिशेंबर उन्नीश्य अपच्चाश प्रुष्ट एट जाई गुल्देव जाई गुल्देव